हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
नमस्कार दर्शकों, तहे दिल से स्वागत है आप सभी का हमारे बेहद खास प्रोग्राम jyotish gyan में, और मैं हूं आपके साथ मोनिका ग्रोवर। हमेशा की तरह स्टूडियो में आज भी मौजूद हैं हमारे साथ हमारे बेहद खास मेहमान, जी हाँ, the famous palmist, astrologer and vastu expert professor Dharmendra Sharma ji. आइए उनका स्वागत करें। नमस्कार सर।
नमस्कार
सर, वृष राशि के लिए जानना चाहेंगे कि वृष राशि के जातक दिसंबर मंथ को कैसे खुशहाल बनाएं, अपनी राशि अनुसार क्या उपाय अपनाएं?
जी। आइए दर्शकों को बात करते हैं दिसंबर के महीने की और वृष राशि की। वृषभ राशि, वृषभ राशि बहुत अच्छी राशि है अपने आप में, कोमल हृदय वाली राशि है, वायदों को पक्का करने वाली राशि है, बहुत अच्छी राशि है। साल का अंतिम महीना, लास्ट मंथ दिसंबर, सभी का अच्छे से व्यतीत हो। इस साल में क्या किया, क्या दिया, क्या लिया, क्या खोया और क्या पाया, ये तो आप जानते ही होंगे। लेकिन साल के जाते जाते समय में भी हम कुछ पाने का प्रयास करें और कुछ बांटने का प्रयास करें, ज़्यादा अच्छा रहता। <clears throat> आपकी जो राशि है, आपकी राशि के स्वामी शुक्र हैं। शुक्र का रंग सफ़ेद क्रीमिश टाइप का कुछ रंग होता है, कलर होता है। और आपको आपकी राशि यदि बलवान करनी है तो उसके कुछ विशेष उपाय भी होते हैं, उससे आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। एक चीज़ और अपने सभी दर्शकों से कहना चाहूँगा कि ये जो हम आपकी राशि के संबंधित उपाय बताते हैं, ये हमारे आधारित होते हैं आपकी होरोस्कोप पे, आधारित होते हैं चंद्र राशि पे। जिस वक्त आप जन्म लिया, आप पैदा हुए, उस वक्त चंद्रमा वृषभ राशि पर थे, यानी कि तो मान के चलें जो राशि आपकी चंद्रमा व्यक्त करते हैं जन्म की, वो लोग ये उपाय करें। सेकंड, जो लोग पुकारते नाम से इस राशि से संबंध रखते हैं, आपका पुकारता नाम, जिस नाम से लोग आपको पहचानते हैं, जानते हैं, वो हिसाब से आपकी वृषभ राशि बनती है, तो भी आप उपाय कर सकते हैं। महिला हो, पुरुष हो, कोई भी हो, सभी इन उपायों को करें और लाभ लें। कई बार कमेंट बॉक्स में आप ऐसा लिखते हैं कि शर्मा जी, मैं, मेरा बेटा है या मेरे पति हैं या मेरी पत्नी है, एक्स वाई जेड, क्या हम उनके निमित्त उपाय कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि हमारे उपाय कोई ऐसे गंभीर उपाय नहीं होते हैं, बड़े सरल और बड़े सीधे सच्चे उपाय हम बताने का प्रयास करते हैं। तो किसी के लिए अगर कोई ये उपाय करना चाहे तो कर भी सकता है। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> क्या करना होगा?
आप अपनी राशि को मजबूत बना लें, अपने जीवन के हर क्षण को बलवान बना लें, आपको लाभ मिलेगा। शुक्रवार के दिन हफ्ता, चार हफ्ते में आप क्या करना है आपको दिसंबर में, चाहे दूसरे सप्ताह कर लें और चौथे सप्ताह कर लें, या सेकंड डे सेकंड लास्ट कर दें आप, तीसरा और चौथे सप्ताह आप ये उपाय कर लें, या आप मतलब कहने का मतलब आप केवल यदि दो शुक्रवार भी ये उपाय कर लेंगे तो इससे आपको बहुत अच्छा रिलीफ मिलेगा आपके जीवन के लिए। क्या करना होगा, एक दो ये साल अंत है, साल का लास्ट मंथ है, आपको क्या करना है कि उस दिन हल्के से क्रिमिश टाइप के आपने कपड़े पहनना है। शुक्रवार के दिन आप ध्यान रखें ऐसा कोई वस्त्र जरूर धारण करें। अगर ऐसा संभव ना हो तो ऐसा कोई रुमाल अपनी जेब में आप ज़रूर रखें। सफ़ेद चंदन का तिलक आप मस्तक के ऊपर ज़रूर लगाएं। चावल की खीर, चावल होता है सब जानते हैं, चावल की खीर बना लें, क्योंकि चावल सामक के भी चावल चावल आते हैं और बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती है, साबूदाना भी होता है, लेकिन यहाँ आप क्या करें, आम चावल की ही खीर बना लें। साबूदाने की आवश्यकता तुला राशि में पड़ेगी हमको, वहाँ बताएंगे हम। अब इसमें क्या करना है आपको, चावल की खीर <clears throat> कम से कम इतनी बना लें कि वो थोड़ी थोड़ी खीर यदि हम परोसें तो सात कटोरियों में या सात स्पून बड़ा बड़ा वाला, सात चमचा, वो चम्मच भर बड़ा वाला आ जाए सात जगह पर। अब आपने शुक्रवार के दिन एक कार्य करना है, वो खीर बना लें, किसी भी धर्म स्थान के बाहर चले जाएं, कोई भी धर्म स्थान हो सकता है, किसी भी मजहब से जुड़ा हो सकता है, आप उस खीर को वहाँ बांटें। केवल दो शुक्रवार, मिनिमम सात लोगों को, अधिकतम आपकी इच्छा है। इसकी एवज में एक काम और किया जा सकता है, थोड़ा कॉस्टली पड़ जाएगा आपको। आप रस मलाई बांट सकते हैं, ख़ासतौर से इंडिया में जो कार्यक्रम हमारा सुन रहे हैं, यहाँ तो सब चीज़ें आसानी से मिल जाती हैं। आप इंडिया के हिसाब से रस मलाई या रस भरी भी आप बांट सकते हैं, इससे भी आपको लाभ मिलेगा। और एक उपाय गागर में सागर काम करेगा, यदि आप उस सब्जी को पहचानते हैं तो। आपने देखा एक सब्जी होती है जिसका नाम, वेजिटेबल का नाम होता है जिमीकंद। बहुत लोग इसको नहीं भी जानते हैं, जो जानते हैं या नेट पे सर्च कर लें। जैसा आपने देखा होगा घुइयाँ एक सब्जी होती है जिसको अरबी भी कहा जाता है, तो अरबी का ही एक बड़ा रूप टाइप का वो सब्जी होती है, उसको हम जिमीकंद कहते हैं।
अगर शुक्रवार के दिन जिमीकंद की बहुत अच्छी सब्जी बनती है इसकी, हालांकि बनानी आनी चाहिए। जिमीकंद की सब्जी यदि आप बनाते हैं, ख़ासतौर से आपके घर में शुक्रवार के दिन जिमीकंद की सब्जी बने और उसको आप लोग यूज़ करें, या थोड़ा सा करें आप, तो जिमीकंद की सब्जी खाने से भी आपके शुक्र में प्रबलता आएगी और आपको लाभ मिलेगा। अब आप ये मत सोचिएगा कि इन सब बातों से क्या होता, जनाब होता तो है, बस आप करके देखें। एक लास्ट उपाय और बता देता हूँ दिसंबर महीने का, सुगंधित अगरबत्ती, सुगंधित अगरबत्ती के सात पैकेट ले लें, छोटे वाले ले लें, अपनी पॉकेट के हिसाब से ले लें, बीस रुपया, तीस रुपया, as you like, fifty rupees तक ले सकते हैं, बाकी जैसी आपकी इच्छा। लेकिन आपको कम से कम सात या दो पैकेट लेने हैं। खुशबूदार अगरबत्ती होनी चाहिए, सात पैकेट लें या दो पैकेट लें पूरे, और किसी भी धर्म क्षेत्र में आप उसको दे के आएँ। आप मंदिर में दे सकते हैं, आप कहीं भी जहाँ भी आपको धर्म स्थान दिखता है, किसी भी मजहब से जुड़ा हो, ऐसा कुछ नहीं है। आप बशर्ते अगर चर्च में यूज़ होता है आप चर्च में दे सकते हैं, आप गुरुद्वारे साहिब में दे सकते हैं, कहीं पर भी जहाँ यूज़ होती हैं सब बातें चीज़ें, तो आप वहाँ ज़रूर दीजिएगा। दो पूरा देना है पैकेट या आपको सेवन पैकेट देना है और धर्म स्थान में दे के आना है। ये ध्यान रखें, सूर्य छिपने से पहले, सनसेट से पहले आपको ये कर्म कर देना है। तो दिसंबर महीने के वृषभ राशि के बस यही कॉमन मैंने तीन उपाय बताए हैं, जिमीकंद की सब्जी, अगरबत्ती या खीर या रसभरी का दान करना। इसमें से आपको लगता है हम तीनों कर सकते हैं, तीनों कर लें, एक लगता है एक कर लीजिएगा, आप ज़रूर करें। और नया साल 2019 आने को है, 2019 के और अच्छे उपाय हम आपको बताने का प्रयास करेंगे, सुनिएगा ज़रूर। हमें लाइक करें, शेयर करें, हमारे कार्यक्रम आगे पहुंचाएं, सब्सक्राइब करें, यही हम आपसे चाहते हैं। और दूसरी बात कि हमारा जो कार्यक्रम आप साधना चैनल पर रात्रि अब 9 बजे देख रहे थे, तो अभी थोड़ा सा कार्यभार इंद्राक्षी धाम आदि का बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है, इसलिए थोड़ा समय हमें अपना और डाउन कराना पड़ रहा है साढ़े सात बजे का, लेकिन ईश्वर चैनल पर। तो आप देख लीजिए भाई, मेंटेन आपको करना है। तो एक तारीख के से हम लोग साढ़े सात बजे ये कार्यक्रम प्रस्तुत करेंगे। थोड़ा कार्यभार बढ़ता जा रहा है, इस वजह से हमें टाइम चेंज कराना पड़ा और प्लेटफॉर्म भी थोड़ा चेंज हुआ है। साधना और ईश्वर एक ही ग्रुप है, बस ये है कि अगर आपके यहाँ ईश्वर चैनल आता है तो अब एक तारीख से आप हमें साढ़े सात बजे शाम को देख पाएंगे, और नहीं तो यूट्यूब आपके पास है, मोबाइल आपके हाथ में है, सारा कार्यक्रम जैसे आज हमने दो राशि बताई है, आप नहीं सुन पाए हैं तो कोई बात नहीं है, दोनों राशि आप अपनी यूट्यूब पर सुन लिया करें। और सारे कार्यक्रम कहाँ जा रहे हैं, कब प्रोग्राम होना है, कब इंद्राक्षी धाम में शिविर लगना है, सारी चीज़ें आपको हम यूट्यूब पर बताते रहेंगे। जी
दर्शकों, यूट्यूब के माध्यम से तो हर पल हम आपके साथ हैं ही, आप कभी भी बस एक क्लिक पर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। बाकी आप ईश्वर चैनल पर एक तारीख से साढ़े सात बजे अपना पसंदीदा प्रोग्राम jyotish gyan देखना ना भूलिएगा। समय इशारा कर रहा है कि कार्यक्रम को यहाँ पर विराम देना होगा। आपने अपना कीमती समय दिया, धन्यवाद उसके लिए।
नमस्कार।
तो दिसंबर मंथ को बेहतर बनाने के लिए वृष राशि के जातकों को क्या उपाय अपनाने हैं, आपने जाना, उपाय जरूर अपनाएगा। और साल 2019 किस तरह का बीतेगा, अपनी राशि अनुसार आपको साल 2019 को बेहतर बनाने के लिए, खूबसूरत बनाने के लिए क्या उपाय अपनाने की जरूरत है, ये भी हम आपको बताएंगे हमारे आगामी अंकों के माध्यम से। इसलिए यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाकी शर्मा जी का मार्गदर्शन प्राप्त करने के लिए दिए गए नंबर्स पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। मुलाकात करना चाहते हैं तो पर्सनल अपॉइंटमेंट ले लें। कहीं दूर दराज रहते हैं, मुलाकात नहीं कर पा रहे हैं तो ऐसे में आप कॉल अपॉइंटमेंट ले लीजिएगा। कांटेक्ट करने का समय रहेगा सुबह दस बजे से लेकर शाम के छह बजे के बीच में। चलने की दीजिए इजाजत, नमस्कार।
मुझे ये अंदर से विश्वास हो रहा था कि जो चीज़ दो तीन मैं ढूंढ रही हूँ, क्योंकि थोड़ी बहुत मैं भी भगवान में आस्था रखती हूँ, तो मैं ये सोची थी कि मुझे वो चीज़ें मिल जाएंगी। और रियली मुझे आज यहाँ बैठ के ऐसा लगा, जो आपने दो तीन चीज़ें करने के लिए बताई हैं, कि शायद मेरी समस्याओं का हल शुरू हो गया आज से।
हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।